हेलो हाय दोस्तों, welcome back to Udaan digital. तो डिस्कस करेंगे class 10th CBSE के maths के syllabus में जो चेंजेस आया है उसके बारे में। तो आइए समझते हैं आज के वीडियो में हम क्या चीज़ डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं कि CBSE के अकॉर्डिंग class 10th का जो syllabus है, एक तो वो रिड्यूस हुआ है और एक चैप्टर आपका गायब हुआ है, ठीक है। तो सबसे पहले अपन चलते हैं CBSE की साइट पर, ठीक है। एनसीईआरटी का जो syllabus है, CBSE एनसीईआरटी को फॉलो करता है और एनसीईआरटी की जो maths की बुक है उसमें जो चेंजेस आया उसको अपन समझते हैं। तो सबसे पहले आप गूगल पर डालेंगे एनसीईआरटी, पहला ही जो लिंक होगा उसको आप करेंगे क्लिक। फिर आप यहां से जाएंगे थोड़ा सा नीचे और यहां आप देखेंगे कि आपको यहां पर टेक्स्ट बुक का एक ऑप्शन दिख रहा होगा, टेक्स्ट बुक का, ये टेक्स्ट बुक ऑप्शन, इस पर जब आप क्लिक करते हैं तो आपको यहां पर ई बुक का ऑप्शन दिखता है। यहां पर आपको ई बुक का ऑप्शन दिखेगा, आप इस ई बुक का ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। फिर आप नीचे जाएंगे तो आपको यहां पर, यहां पर आपको दिखेगा पीडीएफ class फर्स्ट टू ट्वेल्थ, ठीक है। अकॉर्डिंग टू 2023-24, 2023-24 में जो syllabus है उसके अकॉर्डिंग यहां पर आपको कंटेंट दिया होगा। तो हम समझते हैं, चूंकि आज हम class 10th के syllabus की बात कर रहे हैं, तो आपने पीडीएफ पर क्लिक किया, यहां पर आपको कुछ ऑप्शंस दिए हैं। पहले आपको यहां से class सेलेक्ट करनी है, class 10th सेलेक्ट कर लिया आपने, सब्जेक्ट सेलेक्ट करना है, आपने maths सेलेक्ट कर लिया, और यहां से आपको मीडियम चेंज करना है। आप maths, गणित और रियाजी, maths मतलब इंग्लिश मीडियम, गणित मतलब हिंदी मीडियम, तो आपने इंग्लिश मीडियम को सिलेक्ट किया और यहां से आप गो पर जाएंगे। जैसे ही आप गो पर जाएंगे तो 2023-24 का जो बुक है वो आपके सामने होगा। ये उसके चैप्टर्स हैं, देखिएगा आपको विजिबल है चीजें। चलिए, ये आपको दिख रहे होंगे चैप्टर्स। तो डिस्कस करेंगे एक एक चीज को वन बाय वन हम देखेंगे। सबसे पहले चैप्टर वन है इसमें, ठीक है। तो अब यहां पर जो चेंजेस है उस चीज को हम समझने की कोशिश करते हैं, क्या-क्या चेंजेस यहां पर आए हुए हैं, उन चेंजेस को हम समझने की कोशिश करते हैं कि CBSE ने क्या बदलाव लाया है। तो सबसे पहले तो हम ये देखेंगे कि इस बुक में और पिछले साल वाली बुक में क्या फर्क आया है। तो टोटल चैप्टर यहां पर 14 है। कितने चैप्टर यहां पर? 14। पिछले साल 15 हुआ करते थे। इसका सीधा सा मतलब हुआ कि साहब एक चैप्टर हमारा कोई सा गायब हुआ है। तो चैप्टर गायब कौन सा हुआ है? वो चैप्टर जो गायब हुआ है वो है आपका चैप्टर 10, ठीक है। पहले चैप्टर 10 यहां हुआ करता था कंस्ट्रक्शन, अब वो हटा दिया गया है। कंस्ट्रक्शन जो था अब वो हटा दिया गया है, अब कंस्ट्रक्शन चैप्टर आपको नहीं है। तो चैप्टर 10 कंस्ट्रक्शन था और जो 10 वाला है वो 11 था पिछले साल। इस वजह से आपका एक चैप्टर जो है, एक जो चैप्टर है वो क्या हो गया है, कम हो गया है, ठीक है। अब वन बाय वन चैप्टर को हम देख लेते हैं, एक एक चैप्टर को, कि किस चैप्टर में क्या चीजें आपकी इंक्लूड है और क्या चीजें आपकी रिड्यूस हुई है। चलिए अब सबसे पहले अपन चलते हैं आपके syllabus पर। प्रीलिम्स पर आपने ओपन क्लिक किया, ठीक है। यहां पर आपको पूरा जो कंटेंट होता है बुक का वो आपको दिखाई देगा। तो हम यहां से चलते हैं सीधे चैप्टर्स पर कि क्या-क्या चैप्टर आ रहे हैं।
देखो, इससे एक चीज और क्लियर हो रही है कि अगर आप में से कोई छात्र ऐसा है जो पुरानी बुक यूज कर रहा है तो मेरा सजेशन रहेगा कि बहुत महँगी बुक नहीं आती है, आप नई बुक खरीद ले साहब, ठीक है। आप नई बुक खरीद लेंगे तो बेहतर होगा आपके लिए। पुरानी बुक का यूज ना करें, आप नई बुक खरीद लें, क्योंकि कंटेंट हटा हुआ है। अगर पुरानी बुक का यूज करते हैं तो उसमें ऐसा कंटेंट भी आपको देखने को मिलेगा जो इस साल syllabus में है ही नहीं। तो आप अगर पुरानी बुक से चीजों को कंपेयर करते हैं तो चलिए डिस्कस करते हैं यहां पर। सबसे पहले चैप्टर नंबर वन है रियल नंबर। पिछले साल भी रियल नंबर था, इस साल भी रियल नंबर है, पर इसमें फर्क क्या है? पिछले साल यहां पर 1.1, 1.2, 1.3, 1.6 तक कंटेंट था, 1.6 मतलब यहां पर दो प्रश्नावली, दो एक्सरसाइज आपकी हट चुकी है, ठीक है, दो एक्सरसाइज हट चुकी है। अब इस साल हमें केवल पढ़ना है फंडामेंटल थ्योरम और रिविजिटिंग नंबर्स, ठीक है, इरेशनल नंबर्स के बारे में। तो यहां से एक चीज क्लियर हुई कि आपकी दो चीजें यहां से हट गई है, इसका मतलब syllabus कम हुआ है, और syllabus कम हुआ है आपको कम पढ़ना पड़ेगा, और पढ़ना कम पड़ेगा तो आपका रिजल्ट ज्यादा आना चाहिए। तो अगर आप बेहतर रिजल्ट चाहते हैं तो हमारे साथ जुड़े, Udaan Digital ऐप डाउनलोड करें, वहां पर आपको complete content offline plus online, offline हमारी क्लासेस चलती है, यहां भी आपको पढ़ाया जाता है, प्लस वो रिकॉर्डेड वीडियो आपको ऐप पर भी मिलेंगे, ठीक है। तो पहला चैप्टर आपका ये हो गया। दूसरे चैप्टर अगर हम देखें तो दूसरे चैप्टर में भी रिड्यूस हुई है चीजें, क्या चीजें रिड्यूस हुई है समझते हैं। चैप्टर नंबर टू देखिएगा, पॉलिनोमियल। तो अगर आप पिछले साल की बुक देखेंगे तो उसमें भी 2.6 तक का कंटेंट था, अभी 2.4 तक ही है, मतलब अभी केवल दो ही चीजें आपके पास यहां पर रह गई हैं। एक है geometrical meaning of the zeros, मतलब जीरोस क्या होते हैं उसका जियोमेट्रिकल मीनिंग क्या होता है, और relationship between zeros and coefficient, coefficient और जीरोस के बीच में क्या रिलेशन होता है। बस ये आपके पास दो चीजें हैं, दो ही चीजें आपको पढ़नी पड़ेगी और इनसे रिलेटेड इन पर बेस्ड कुछ क्वेश्चंस होंगे वो आपको सॉल्व करने पड़ेंगे। तीसरा है पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशन। यहां भी एक अच्छी बात क्या है, पिछले साल ग्राफिकल मेथड हटा दिया था, पिछले साल maths में चैप्टर थ्री में ये जो ग्राफिकल मेथड लिखा ये नहीं था, इस बार ग्राफिकल मेथड है, ये एक अच्छी बात है। आप जब पढ़ेंगे तो आपको समझ में आएगा कि ग्राफिकल मेथड को पढ़े बिना बाकी चीजों को समझना बहुत मुश्किल है। तो यहां पर ग्राफिकल मेथड है, मतलब हम ये पढ़ेंगे और अगर ये पढ़ लेते हैं तो बाकी जो आपकी मेथड्स बची वो समझने में आपको बहुत ही आसानी होगी, कोई भी चीज आपको रटनी नहीं पड़ेगी, चीजें बहुत अच्छे से आपको क्लियर हो जाएगी। बरोबर है साहब यहाँ पर। तो एक रहेगा आपका ग्राफिकल मेथड। एल्जेब्रिक में तीन टाइप की मेथड होती है, सब्स्टिट्यूशन, एलिमिनेशन और एक क्रॉस मल्टीप्लिकेशन। पर इस बार यहां से क्रॉस मल्टीप्लिकेशन वाला मेथड हटा दिया है, मतलब आपको दो ही मेथड पढ़नी है, सब्स्टिट्यूशन मेथड और एलिमिनेशन, ठीक है। कैसे क्वेश्चन सॉल्व करना है वो चीजें हम टॉपिक में डिस्कस करेंगे। फिलहाल हमने देखा कि चैप्टर में तीन चीजें पढ़नी है, ग्राफिकल मेथड, सब्स्टिट्यूशन मेथड और एलिमिनेशन मेथड, बरोबर है। एक मेथड क्रॉस मल्टीप्लिकेशन वाला था वो हटा दिया गया, मतलब क्या समझ आया, एक तो चैप्टर गायब हो गया है, दूसरा हर चैप्टर में से चीजें गायब है, इसका मतलब कंटेंट बहुत कम हुआ है। तो आपका जो कंटेंट है ये मान के चलिए अगर आप रेगुलर क्लासेस अटेंड करते हैं तो मैक्स छह महीने का कंटेंट है, सिक्स मंथ में आपका पूरा syllabus खत्म हो जाएगा, बाकी के चार से पांच महीने आपके रिवीजन के रहते हैं। बस आपको ये करना पड़ेगा कि रेस में शुरुआत जल्दी करनी पड़ेगी, ऐसा नहीं कि जून में हम स्टार्ट करेंगे class. तो अगर आप पढ़ना चाहते हैं, आप syllabus अच्छे से करना चाहते हैं, हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड मार्क्स लाना चाहते हैं, तो आपको class अभी स्टार्ट करना चाहिए, ठीक है। चलिए डिस्कस करते हैं आगे। चैप्टर नंबर फोर हमारे पास सर क्या है, क्वाड्रेटिक इक्वेशन, वर्ग समीकरण हिंदी में कहते हैं इसको। यहां पर भी चीजें रिड्यूस हुई है, पिछले साल जो चीजें थी वो ज्यादा थी, अब कम है। अभी केवल हमें समझना है क्वाड्रेटिक इक्वेशन क्या होता है, उस पर बेस्ड कुछ क्वेश्चंस होते हैं। Solution of quadratic equation by factorisation method, nature of roots. अच्छा देखिए यहां पर पिछले साल में क्या था, फॉर्मूला मेथड था एक, ठीक है। सॉल्यूशन जो था फार्मूला मेथड से भी था, धराचार्य का फार्मूला लगता था, वो धराचार्य के फार्मूले से भी सॉल्यूशन करते थे, फैक्टराइजेशन मेथड से भी करते थे और कंप्लीटिंग स्क्वायर मेथड भी था। पर यहां से धराचार्य फार्मूला हटा दिया है, कंप्लीटिंग स्क्वायर मेथड हटा दिया है। अब केवल आपको एक ही मेथड सीखना है, कौन सी, फैक्टराइजेशन मेथड, जो आप 9th में ऑलरेडी सीख के आए हैं। नेचर ऑफ रूट्स पढ़ना है, बस कुल मिला के तीन चीजें, क्वाड्रेटिक इक्वेशन क्या होता है, सॉल्यूशन की एक मेथड दी है और नेचर ऑफ रूट्स बताएंगे, तो टॉपिक में हम समझेंगे। अगला जो टॉपिक है वो है अरिथमेटिक प्रोग्रेशन। यहां से भी चीजें रिड्यूस हुई है। यहां पर केवल दो चीजें इस साल हमें पढ़ने को मिलेगी। अरिथमेटिक प्रोग्रेशन होता क्या है, एंथ टर्म किसी सीरीज में, है ना, नंबरों की किसी सीरीज में एंथ टर्म कैसे फाइंड करते हैं, और कोई सीरीज है, मान लो एक से लेकर सौ तक की गिनती है, तो एक से लेकर सौ तक वन टू हंड्रेड नंबर्स को सम करना है तो कैसे सम करते हैं वो आपको पढ़ना पड़ेगा। Sum of first n terms, nth term of AP, दो चीजें, और अरिथमेटिक प्रोग्रेशन एपी होता क्या है। तो बहुत ही सिंपल सा टॉपिक हो गया ये भी, मतलब मान के चलिए कि दो तीन चार class हद हो गई, आप कवर कर जाओगे चीजों को, है ना। ट्रायंगल एक बड़ा टॉपिक है, ये एक टॉपिक इसमें बड़ा मिलेगा आपको जिसमें थोड़ा सा समय हमें ज्यादा देना पड़ेगा, पर class 9th में ऑलरेडी आप ट्रायंगल पढ़ के आ रहे हो, सिमिलरिटीज क्या होती है, कॉन्ग्रुएंसी क्या होती है आपको पता है, अगर पता है तो ये टॉपिक वहां भी आप कवर जल्दी कर जाओगे। पर अगर आपने नहीं भी ठीक से 9th में पढ़ा है तो आप टेंशन ना ले, हम आपको बिल्कुल जीरो टू हीरो लेवल तक पढ़ाएंगे, आप बेफिक्र रहें। अगर आप रेगुलर class अटेंड कर रहे हैं तो आपको हर एक चीज छोटी से छोटी आपको बेहतर समझ में आ जाएगी। चाहे आपका पिछले सालों में maths जीरो रहा हो, आप maths में सबसे वीक बच्चे रहे हो, मैटर नहीं करता है। यहां इस बार क्लास 10th में आप शुरुआत से ज्वाइन करें, रेस में सबसे पहले स्टार्ट करें दौड़ना, तो आपके जीतने के चांसेस ज्यादा होंगे। अगर आप रेस में दौड़ना ही लेट स्टार्ट करोगे तो चांसेस आपके जीतने के कम होंगे, इसलिए आप जल्दी स्टार्ट करें, ठीक है। सिमिलरिटी ऑफ ट्रायंगल्स होगा, सिमिलर फिगर्स क्या होते हैं, कॉन्ग्रुएंसी के रूल्स होंगे, क्राइटेरिया ऑफ सिमिलरिटी, है ना, और इस पर बेस्ड कुछ क्वेश्चंस होंगे जो हम डिस्कस यहां पर करेंगे। कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री आ गया आपका। कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में केवल दो चीजें हैं, एक आपको डिस्टेंस फार्मूला पढ़ना पड़ेगा और दूसरा सेक्शन फार्मूला। बहुत ही सिंपल से फार्मूले। डिस्टेंस फार्मूले का मतलब क्या होता है कि भाई कोई दो पॉइंट्स होते हैं, डिस्टेंस फार्मूले का मतलब है कि कोई दो पॉइंट्स है हमारे पास, इन दो पॉइंट्स के बीच की दूरी निकालनी होती है। ये मान लीजिए एक्स वन है, ये वाई वन है।
यहाँ पर मान लीजिए साहब x2 है और y2 है, इसके बीच की जो डिस्टेंस है वो हमें फाइंड करनी पड़ती है, इसी को बोलते हैं डिस्टेंस फार्मूला। और दूसरा होता है सेक्शन फार्मूला। मान लीजिए कोई लाइन है, ये ए टू बी है और इस लाइन को हम सेक्शन कर रहे हैं, काट रहे हैं, डिवाइड कर रहे हैं, तो मान लो इसे हमें टू रेसो थ्री में डिवाइड करना है, तो ये जो पॉइंट होगा जो उसको टू रेसो थ्री में डिवाइड कर रहा होगा, इसके कोऑर्डिनेट हमें पता करना पड़ता है। यहाँ पर हमें एक्स और वाई की वैल्यू पता करना पड़ता है, इसको बोलते हैं सेक्शन फार्मूला। बाकी हम टॉपिक में डिस्कस करेंगे साहब, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, चैप्टर नंबर सिक्स आपका हो गया। अगर हम बात करें चैप्टर नंबर, अच्छा सेवन हो गया जियोमेट्री है ना, सेवन के बाद एट, तो यहाँ पर हमें पढ़ना पड़ेगा ट्रिग्नोमेट्री। त्रिकोणमिति जो है, ट्रिग्नोमेट्री जो है वो राइट एंगल ट्रायंगल के लिए यूज होता है। तो अगर आपको राइट एंगल ट्रायंगल के बारे में 9th में आपने पढ़ा हुआ है, राइट एंगल ट्रायंगल क्या होता है सर, जिसमें एक एंगल 90 डिग्री होता है, हाइपोटेनस होती है, बेस होता है, परपेंडिकुलर होता है और पाइथागोरस थ्योरम होती है। इतनी बात आपको पता है तो ये टॉपिक आप बहुत ही आसानी से समझ जाओगे, और अगर आपको ये बात नहीं भी पता तो भी समझ जाओगे, टेंशन ना लो, ठीक है। बस क्लासेस में मैंने फिर वही कहा, हर बार वही कह रहा हूं, शुरुआत से रेस में दौड़ना शुरू करें। अगर आप रेस में आपकी शुरुआत अच्छी है तो एंड भी अच्छा होगा, अगर आपकी शुरुआत ही खराब है तो एंड में आपके चांसेस ज्यादा रहेंगे हारने के। और अगर आपको जीतना है तो आप शुरुआत अच्छे से करें, जल्दी करें, ठीक है। चलिए उसके बाद अगर ट्रिग्नोमेट्री आपने पढ़ लिया तो रिलेटेड टॉपिक ये होता है हाइट एंड डिस्टेंस वाला। ट्रिग्नोमेट्री का ही यूज होता है, त्रिकोणमिति का ही, sine theta cos theta tan theta का ही यूज होता है और उससे हम हाइट और डिस्टेंस निकाल रहे होते हैं। तो ये एक टॉपिक आपका हो गया। सर्कल में टेंजेंट टू सर्कल, टेंजेंट का मतलब होता है जो टच करके निकल जाए, टेंजेंट का मतलब जो टच करके निकल जाए। सर्कल को जो लाइन टच करके निकल जाए उसको टेंजेंट बोलते हैं। बाकी डिटेल में हम पढ़ेंगे। तो यहाँ पर सर्कल के बारे में कुछ चीजें हम पढ़ेंगे। अगेन चैप्टर नंबर अगला जो है उसमें भी हम 11 में सर्कल के बारे में पढ़ेंगे, पर यहाँ पर हम पढ़ेंगे एरिया, सर्कल का जो एरिया होता है उससे रिलेटेड क्वेश्चंस होंगे, है ना। सेक्टर क्या होता है, सेगमेंट क्या होता है, डायमीटर क्या होता है, रेडियस क्या होता है, सरकमफेरेंस क्या होती है, कॉर्ड क्या होता है, ठीक है। तो ये सारी चीजें हम यहाँ पर पढ़ने वाले हैं, समझने वाले हैं और इनसे रिलेटेड कुछ क्वेश्चन समझेंगे। अगला जो टॉपिक है वो आपका है सरफेस एरिया एंड वॉल्यूम। ये एक बहुत अच्छा टॉपिक है, आप सभी Class 9th पढ़ के आए हैं, सबको पता है सरफेस एरिया एंड वॉल्यूम क्या है। क्यों? क्योंकि सेम टॉपिक आपका 9th में भी और सेम आपका 10th में भी है, बस थोड़ा सा फर्क आने वाला है क्वेश्चंस के लेवल में। यहाँ नया कुछ भी नहीं है, वही आपका क्यूब, क्यूबॉइड, सिलेंडर, कोन, फ्रस्टम, ये सब चीजें पढ़नी है, नया कुछ भी नहीं है, बट लेवल क्वेश्चंस का थोड़ा सा बढ़ेगा। तो यहाँ पर हमारे पास क्या रहेगा, surface area of a combination of solid, मतलब दो सॉलिड हैं उनको कंबाइन करने पर, जोड़ने पर एक नया सॉलिड बनता है, उसका सरफेस एरिया क्या होगा, है ना। Volume of combination of solid, अगर आप किसी दो चीजों को, मान लो एक सर्कल, एक स्फीयर है और एक क्यूब है, एक स्फीयर है और क्यूब है, दोनों को आपने अगर पिघाल के एक नया एक नया आइटम बना लिया, एक नया ऑब्जेक्ट बना लिया, तो उस नए ऑब्जेक्ट का वॉल्यूम क्या होगा वो आपको पता करना पड़ता है। बस दो टाइप के क्वेश्चन आपको यहाँ देखने को मिलेंगे। फालतू की फिजूल की चीजें आप ना पढ़ें, पुरानी बुक में बहुत सारी चीजें दी हुई है, कुछ बुक्स में एक्स्ट्रा चीजें दी होती है। तो पहले आप according to NCERT, according to CBSE, according to your exam syllabus cover कर लें। अगर वो कवर हो जाता है तो फिर आप फ्री हो, आप एक्स्ट्रा ज्ञान लेना चाहो ले सकते हो, पर ऐसा ना हो कि एक्स्ट्रा ज्ञान लेने के चक्कर में syllabus पूरा नहीं हुआ आपका, ठीक है। तो पहले syllabus फोकस करेंगे, उसके बाद अगर हमारा syllabus खत्म हो गया है, फिर हमारे पास समय है तो कुछ डिटेल में एक्स्ट्रा चीजें पढ़ेंगे जो आपके एनटीएससी ओलंपियाड जैसी एग्जाम्स में यूजफुल होगी और गवर्नमेंट जॉब्स इन फ्यूचर आपकी भी तैयारी करते हो उसमें आपके लिए यूजफुल होगी, ठीक है। उसके बाद लास्ट टॉपिक अपना था स्टैटिक्स। तो यहाँ पर तीन चीजें होगी, मीन होगा, मीडियन होगा और मॉड होगा। आपको यहाँ पर मीन पढ़ना है, मीडियन पढ़ना है और मॉड पढ़ना है। मॉड का एक फार्मूला होगा, मीडियन का एक फार्मूला होगा, पर मीन के तीन फार्मूले होंगे। <coughs> यहां पर मीडियन मीन में जो मीन है, मीन में तीन टाइप से सॉल्व होगा, तीन मेथड होती है, ठीक है। एक डायरेक्ट मेथड होती है, एक आपकी स्टेप डेविएशन मेथड होती है और एक एक मेथड और है, तीन है, पर वो एक रिड्यूस हो गई है। तो आपको दो ही मेथड यहां पर पढ़ना पड़ेगा। तो ये आपका हो गया। लास्ट टॉपिक है प्रोबेबिलिटी, मतलब चांस, संभावना, ठीक है, किसी इवेंट के होने का चांस क्या है, जैसे आज बारिश होगी या नहीं होगी, इसके चांस क्या है, ठीक है। तो ऐसे सिंपल से एक सिक्के को उछालने पर हेड आएगा या टेल आएगा, एक डायस को उछालने पर, टॉस करने पर वन आएगा, टू आएगा, थ्री आएगा, फोर आएगा, सिक्स आएगा, फाइव आएगा, क्या आएगा। इस टाइप के सिंपल सिंपल से क्वेश्चन होते हैं, बहुत टफ नहीं होता है, आप आराम से चीजों को कवर कर जाओगे। तो ये आपके पूरे चौदह टॉपिक हो गए। और इस साल का जो syllabus है ना साहब, बहुत ही प्यारा syllabus है, बहुत अच्छा syllabus है। अगर आप ईमानदारी से अच्छे टीचर के साथ मेहनत करते हो तो हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड लाने से आपको कोई नहीं रोक पाएगा, आपके हंड्रेड मार्क्स आपको मिलेंगे ही मिलेंगे। बट आपको एक अच्छे टीचर के साथ चलना पड़ेगा और शुरुआत जल्दी करनी पड़ेगी। अगर आप रेस में शुरुआत अच्छे से कर रहे हो, जल्दी से कर रहे हो, तो आपका जो एंड होगा वहां पर आपको चांसेस जीतने के ज्यादा होंगे। पर अगर आपने शुरुआत ही खराब कर दी है तो आपके चांसेस भी उतने खराब रहेंगे या कम रहेंगे जीतने के। तो इस बार टारगेट हमें ऐसा नहीं कि hundred out of eighty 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 marks लाना है out of hundred, eighty marks का टारगेट ही मत बनाओ, हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड का टारगेट बनाओ। एटी आपके कहीं नहीं गए हैं, टारगेट क्या रहेगा, हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड का। तो ये था आपका syllabus. अब थोड़ा सा मैं ये बता दूं, टॉपिक वाइज अगर हम देखें आपका जो पेपर होने वाला है वो कैसा होने वाला है, तो आपका जो पेपर होगा उसमें टोटल पांच सेक्शन आएंगे, सेक्शन ए, बी, सी और डी और ई, ठीक है, ए बी सी डी पांच सेक्शन होंगे। अब इन पांचों सेक्शन में क्या होगा, ठीक है, टोटल कितने सेक्शन होंगे, पांच। अब इन पांचों सेक्शन में आपको क्या देखने को मिलेगा, चलिए, पहला जो सेक्शन होगा उसमें आपके एमसीक्यू क्वेश्चन आएँगे। एक नंबर का एक सवाल होगा, बीस क्वेश्चन आएँगे। पिछले साल भी ऐसा ही होता था, इस साल भी ऐसा ही होगा, नया कुछ भी नहीं इसमें। बीस सवाल ऑब्जेक्टिव होंगे। उसके बाद वेरी शॉर्ट आंसर है। वेरी शॉर्ट आंसर मतलब दो दो नंबर के सवाल होंगे, पाँच सवाल होंगे, दस नंबर यहाँ से कवर होंगे। कितने हो गए साहब? तीस नंबर। शॉर्ट आंसर दस नंबर का, ऑब्जेक्टिव बीस नंबर का। और उसके बाद आएगा वेरी शॉर्ट के बाद शॉर्ट आंसर। शॉर्ट आंसर तीन नंबर के सवाल होते हैं, छह सवाल आएँगे, अट्ठारह नंबर आपके यहाँ से हो रहे हैं। उसके बाद है long answer, long answer type questions. यहाँ पर फाइव मार्क्स का एक क्वेश्चन होता है, टोटल चार क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे और ऐसे आपके बीस मार्क्स कवर हो रहे हैं। इस तरीके से लास्ट में एक सेक्शन आया, सेक्शन ई। यहाँ पर केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चन होंगे, मतलब आपको एक इमेज दी जाती है क्वेश्चंस की, उस इमेज को देखकर एक कंडीशन बनेगी maths की, है ना, मतलब रियल लाइफ से रिलेटेड, रियल लाइफ से रिलेटेड कोई इमेज देगा और उस इमेज में गणित दिख रहा होगा, वो गणित आपको देखना होता है, कंडीशंस आपको सारी दी होगी, उस इमेज को देख के आपको गणित आपको समझना पड़ेगा वहाँ पर, और जो भी चीजें आपसे पूछी जा रही है उसके बाद आपसे क्वेश्चन पूछे जाएँगे। एक और चीज यहाँ पर, ये one marks one marks one marks लिखा है, तो इसमें एक जो केस स्टडी होगी एक, वो कैसी होगी कि कंडीशन आपको इमेज के फॉर्म में दी होगी maths की, कंडीशन दी होगी इमेज के फॉर्म में रियल लाइफ की maths की, उस इमेज को देख के तीन चार क्वेश्चन आपसे पूछे जाएँगे ऑब्जेक्टिव, नीचे ऑब्जेक्टिव होंगे पर उनके आंसर आपको देना है अकॉर्डिंग टू दिस इमेज जो गिवन होगी आपको, तो उस इमेज के अकॉर्डिंग आपको चारों का आंसर देना होगा, ऑब्जेक्टिव रहेगा, चार आंसर ऑलरेडी वहां होंगे, केवल आंसर आपको चेक करना होगा साहब, ठीक है। तो इस टाइप से आपको यहाँ पर तीन क्वेश्चन मिलेंगे पांच चार चार नंबर के, और ये बारह नंबर कवर होंगे। इस तरीके से टोटल आपके जो है अस्सी नंबर का जो है मार्क्स का पेपर होना है। ट्वेंटी मार्क्स आपके जो है वो आपके प्रैक्टिकल वगैरह के होते हैं जो आपकी स्कूल वाले आपको देते हैं, ठीक है। तो आई होप की चीजें आपको यहाँ तक समझ में आई होगी, और नेक्स्ट वीडियो में हम ये देखेंगे कि ये तो हमने पेपर का एनालिसिस किया कि पेपर ऐसा आएगा, नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे कि हर चैप्टर से कितने क्वेश्चन आ रहे हैं, कितने मार्क्स आ रहे हैं। जैसे चैप्टर वन से कितने मार्क्स के क्वेश्चन आ रहे हैं, पाँच मार्क्स के क्वेश्चन किस चैप्टर से आ रहे हैं, फोर मार्क्स वाले क्वेश्चन किस चैप्टर से आ रहे हैं, ये सारी चीजें हम देखेंगे। इससे होगा क्या, हमें चीजें बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएगी, हमारा माइंडसेट हो जाएगा कि किस चैप्टर पे हमें कितना फोकस करना है, किसमें कितनी मेहनत करनी है, किसमें किस लेवल के क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करनी है। बोलो हाँ या ना। क्या आपको इतनी बातें क्लियर हैं? अगर क्लियर है तो चलिए बहुत बहुत धन्यवाद, आपने आपका इतना समय दिया। आगे भी हम आपसे जुड़े रहेंगे, चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, ठीक है, वीडियो को अपने दोस्तों तक शेयर कर दें जिनको ये चीजें और पता चल जाए। और हमारी ऑफलाइन class, हमारी ऑफलाइन class स्टार्ट हो चुकी है Udaan Academy Sanawad, ठीक है, राका हॉस्पिटल के सामने सोलंकी कॉलोनी में हमारी class है, तो आप एक बार यहाँ आए, विजिट करें। टेन डेज का डेमो class फ्री चल रहा है, टेन डेज का डेमो class अटेंड करें आप। उसके बाद आपकी जो मंथली फीस रहती है वो आपसे डिस्कस की जाएगी, आप ऑफिस आके जानकारी ले सकते हैं। स्क्रीन पर मेरा नंबर चल रहा है, स्क्रीन पर आपको मेरा नंबर दिख रहा होगा, उस नंबर पर आप कॉल करके डिटेल ले सकते हैं, ठीक है। 10th के अलावा भी हम बहुत सारी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, जैसे आपको यहाँ पर दिख रहा है कांस्टेबल, मध्य प्रदेश, एसआई, पटवारी, इन सभी एग्जाम की तैयारी भी हम करवाते हैं। फिलहाल आपको 10th का मैं जो है जानकारी देने आया था। 10th का बैच स्टार्ट हो चुका है, तो टाइम स्लॉट अलग अलग हैं। आपको जानकारी चाहिए कि भाई किस टाइम पे आपको class अटेंड करना है। हमारे पास दो से तीन बैच चल रहे हैं, तो आपको जिस भी टाइम आपका सुटेबल है आपकी स्कूल के हिसाब से, उस सुटेबल टाइम में आप हमारी class ज्वाइन कर सकते हैं। maths और maths और साइंस का सब्जेक्ट आपको कोचिंग में कवर करवाया जाता है। और यदि आप हमारे यहाँ कंप्लीट कोर्स पढ़ना चाहते हैं तो पूरा 10th का कंप्लीट कोर्स भी हम करवाते हैं। अगर आप कंप्लीट कोर्स करना चाहते हैं या आप पर्टिकुलर सब्जेक्ट करना चाहते हैं तो आप नीचे दिए गए स्क्रीन पर जो नंबर चल रहा है उस पर कॉल करके अधिक जानकारी ले सकते हैं। ठीक है, तो चलिए साहब मिलते हैं अपनी अगली class में, अगले किसी वीडियो में या अपने syllabus के चैप्टर में, और वहां से हम चीज़ों को कवर कर रहे होंगे। बहुत बहुत धन्यवाद, thank you, आपने एंड तक मुझे देखा। ठीक है, तो चलिए मिलते हैं अगली class में। कर दो ना स्टॉप।